प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात की गणित की वर्कशीट नंबर सैंतीस करेंगे। वर्कशीट नंबर थर्टी सेवन है बच्चों, घातांक और घात से संबंधित है। अब देखिए बारह त्रिभुज को हम कैसे लिखेंगे। बारह त्रिभुज को लिखने का इन्होंने तरीका दिया है, चार तरीके इन्होंने लिखे हुए हैं। इनमें से हमें सही को टिक करना है। ये वाला गलत है, बारह प्लस त्रिभुज करके हम बारह त्रिभुज नहीं प्राप्त कर सकते। यदि हमें दूसरे में देखें तो ये सही है, इसमें बारह त्रिभुजों को जोड़ दिया गया है, बिल्कुल सही तरीका है। तीसरा गलत है क्योंकि इसमें गुणा कर, करी गई है, बारह त्रिभुजों की गुणा करने पर बारह त्रिभुज प्राप्त नहीं हो सकता। फिर है बारह त्रिभुज, बारह इंटू त्रिभुज प्लस त्रिभुज, ये वाला तरीका भी गलत है। तो केवल दूसरा ऑप्शन सही है, पहला भी गलत है, तीसरा गलत है, फोर्थ गलत है। आओ खेलें, पार्सल पास करें, पार्सल को पास करिए, किस तरफ जाएगा तो देखते ही बच्चों कैसे करते हैं इसको। पहला पार्सल देखिए, दो की पावर चार, दो की पावर छः, पावर जोड़ दीजिए, दो की पावर दस हो जाएगा, इसकी डायरेक्शन ये है। इस पार्सल को देखिए, चार की पावर दो इंटू तीन गुणा कर दीजिए, दो तीन की, दो तीन छः होता है, तो चार की पावर छः, ये वाली डायरेक्शन इसकी आएगी। फिर देखिए बच्चों, सात की पावर माइनस पाँच, सात की पावर माइनस पाँच, एक बटे सात की पावर पाँच, इसको लिख सकते हैं, ये वाली डायरेक्शन इसकी आएगी। फिर है बच्चों सात, सात की पावर पाँच डिवाइड बाई पाँच की पावर पाँच, इसको हम लिख सकते हैं सात बटे पाँच की पावर पाँच, ये वाली डायरेक्शन इसकी आएगी। फिर देखिए बच्चों, ये है पाँच की पावर तीन और चार है, चार तीन बारह हो जाएगा, पाँच की पावर बारह हो जाएगा, ये वाली डायरेक्शन आएगी, ये आंसर आएगा इसका। पाँच की पावर जीरो एक के बराबर होता है, ये आंसर सही है। छः की पावर छः डिवाइड बाई छः की पावर तीन, तो इसकी डायरेक्शन क्या आएगी, देख सकते हैं इसकी डायरेक्शन, इसकी डायरेक्शन आएगी बच्चों छः की पावर तीन, डिवाइड करेंगे पावर कम घट जाएगी, छः में से तीन पावर घट जाएगी। और दो की पावर दो इंटू दो की पावर तीन, हम कर लेते हैं दो <clears throat> की पावर दो गुणा तीन की पावर दो कंबाइंड कर लेते हैं, छः की पावर दो हमें प्राप्त होगा। तो डायरेक्शन ऊपर जाएगी इसकी बच्चों, देख सकते हैं डायरेक्शन, ये वाली डायरेक्शन आएगी, ये आंसर आएगा इसका। तो इस तरह से डायरेक्शन दिखा दें, आंसर लिख दें। आगे देखिए बच्चों, कौन बड़ा है, छांटिए आज की तारीख में अभाज्य गुणनखंड गुणनखंड की घातों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। मदद करो, सोचो बड़, कौन बड़ा है।
मैं बड़ा हूँ, नहीं मैं बड़ा हूँ। तो देखते हैं इन दोनों में बड़ा कौन है। माइनस एक की पावर पाँच करते हैं तो माइनस पाँच करते हैं तो माइनस एक हमें मिलता है। माइनस एक की पाँच बार गुणा करते हैं तो माइनस एक मिलेगा। और माइनस एक की पावर छः का मतलब है कि माइनस एक को छः बार गुणा करना, तो इसमें हमें एक प्राप्त होता है। एक हमेशा माइनस एक से बड़ा होता है, तो हम कौन सी रखेंगे, ये वाली बड़ी संख्या रखेंगे, ये संख्या बड़ी है। एक की पावर एक, एक जो है वो एक के बराबर आएगा और एक की पावर छः भी बच्चों एक के बराबर ही आएगा। ये भी एक आएगा और ये भी एक आएगा, दोनों एक आएंगे, दोनों बराबर हैं। तो बच्चों ये थी मैथ की वर्कशीट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।